सो, आज की इस video में मैं आप सभी से बात करने वाला हूं कि YouTube किन वीडियोस का वॉच टाइम जो है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट करता है और कौन सी उस टाइप की वीडियोस होती हैं जिनका वॉच टाइम YouTube जो है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट नहीं करता है। क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड या इस तरह का सवाल आप में से अक्सर काफी सारे लोग मुझसे ये पूछते हैं। सो दोस्तों आज की इस video में जो है वो फाइनली सभी तरीके बताने वाला हूं। हालांकि इस पर मैंने एक video ऑलरेडी पहले बना रखी है, लेकिन दोस्तों 2021 में यूट्यूब ने जो है वो फिर से अपनी जो है वो गाइडलाइंस को अपडेट किया और यहाँ पर कुछ और नए वीडियो टाइप्स ऐड किए गए हैं जिनका वॉच टाइम अब 2021 में भी जो है वो काउंट नहीं होगा। सो दोस्तों video को एंड तक जरूर देखना, बहुत ही ज्यादा काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस video को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सो हेलो, सो मेरा नाम है रिको, आप देख रहे हैं TechRiko. सो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों टोटल छह ऐसे टाइप हैं जिन टाइप्स की वीडियोस अगर आपकी यूट्यूब चैनल पर है या आपने अपलोड करने के बाद आपकी जो वीडियोस है वो इन छह में से किसी भी टाइप में आती हैं तो इन वीडियोस का जो वॉच टाइम है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड में काउंट नहीं होगा, चाहे उस पर कितना भी व्यूज हो, कितने भी वॉच टाइम हो या वह किसी भी तरह की वीडियो हो, उसका जो वॉच टाइम है वो आपके मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट नहीं होगा। तो यहां पर देखिए दोस्तों, अगर आप अपनी YouTube channel पर किसी भी video को अपलोड करने के बाद प्राइवेट कर देते हैं तो उसमें जितना भी वॉच टाइम आपको मिला हुआ होगा तो वो वॉच टाइम मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट नहीं होगा जब तक आपकी वीडियो जो है वो प्राइवेट में ही रहेगी। लेकिन अगर आप उसे पब्लिश कर देते हैं तब उसका वॉच टाइम जो है वो काउंट हो जाएगा। सेकंड नंबर पे यहां पर है दोस्तों अनलिस्टेड। अगर आप किसी भी video को अनलिस्टेड में अपलोड करते हैं या अपलोड करने के बाद उसे अनलिस्टेड कर देते हैं, अगर आपकी जो यूट्यूब वीडियो है वह अनलिस्टेड में ही रहती है तो यहां पर उसका जो वॉच टाइम है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड में काउंट नहीं होगा जब तक कि वह अनलिस्टेड में ही रहेगी। लेकिन अगर आप बाद में उसे पब्लिश कर देते हैं तो यहां पर उसका वॉच टाइम जो है वो काउंट हो जाएगा। तो दोस्तों थर्ड नंबर पे आता है यहाँ पर डिलीटेड वीडियोस। अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर किसी भी video से वॉच टाइम गेन करते हैं, चाहे वह कितने भी अमाउंट में वॉच टाइम क्यों ना हो, अगर video को कुछ टाइम बाद आप अपने यूट्यूब चैनल से डिलीट कर देते हैं तो डिलीट करने के बाद उस video से आपने जितना भी वॉच टाइम गेन किया हुआ किया हुआ होगा वो सभी का सभी जो वॉच टाइम है वो आपके यूट्यूब चैनल से डिलीट हो जाएगा और वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड में भी काउंट नहीं होगा। यहां पर दोस्तों जो चौथा टाइप है वो है एड कैंपेन। अगर आप अपनी यूट्यूब वीडियोस को एड कैंपेन के थ्रू प्रमोट करते हैं या आप अपनी video को एड लगवाकर यूट्यूब पर दिखाते हैं तो यहां पर उन एड कैंपेन के थ्रू जितना भी वॉच टाइम आपकी उन वीडियोस पर आएगा वो भी सभी का सभी जो है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट नहीं होगा। यहां पर दोस्तों जो फिफ्थ टाइप है वो है अगर आपकी YouTube channel पर जो भी वीडियोस हैं उन वीडियोस में अगर किसी भी तरह से अगर YouTube stories के थ्रू और शॉर्ट वीडियोस वाले सेल्फ के थ्रू अगर उन पर व्यूज आते हैं, चाहे वो फिर आपकी छोटी वीडियो हो 60 सेकंड से कम की वीडियो हो या 60 सेकंड से ज्यादा की बड़ी वीडियो हो, अगर उनमें YouTube story के थ्रू या फिर शॉर्ट सेल्फ के थ्रू उन पर व्यूज आते हैं तो उनका भी जो वॉच टाइम है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए यहाँ पर काउंट नहीं होगा। और यहाँ पर दोस्तों सिक्स्थ एंड लास्ट जो टाइप है वो है लाइव वीडियोस। अब आप में से काफी सारे लोग को लग रहा होगा कि क्या लाइव वीडियोस का जो वॉच टाइम है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो लाइव वीडियोस है उनका वॉच टाइम तो काउंट होगा, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है कि आप अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर लाइव आते हैं और आपकी जो लाइव वाली वीडियो है अगर वो वीओडी वीडियो में कन्वर्ट नहीं हो पाती है, यानी आपकी जो लाइव वीडियो है आप उसे लाइव सेशन के बाद डिलीट कर देते हैं, या अगर आप अपनी उस लाइव वाली वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर एज अ नॉर्मल वीडियो नहीं आने देते हैं या नहीं पब्लिश करते हैं, तो यहाँ पर उसका जो भी वॉच टाइम आपको मिला था लाइव सेशन के दौरान वो सभी का सभी मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट नहीं होगा। यानी अब अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर लाइव आते हैं तो लाइव आने के बाद आपको उस लाइव वाली वीडियो को आपको अपने यूट्यूब चैनल पर पब्लिश करके रखना होगा, उसके बाद ही जो उसका वॉच टाइम है वो मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट होगा। सो I hope दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों कौन कौन से ऐसे टाइप है जिन टाइप की वीडियोस का जो वॉच टाइम है वो काउंट नहीं होगा मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए। सो video कैसा लगा मुझे जरूर बताएं, अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।